नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का EXAMACHIEVEMENT में। मैं करुणा अपनी इस वीडियो में आपके लिए लेकर आई हूँ आपके सेकेंड टर्म का syllabus subject accountancy. Term first में आपके जो पेपर थे वो एमसीक्यू बेस्ड थे, जो आपने दिए हैं। जल्दी ही जिनका रिज़ल्ट आपको मिल जाएगा, रिज़ल्ट आउट हो जाएगा और उसी के साथ अब स्कूलों में पढ़ाया जाने लगा है वापस से टर्म सेकेंड, क्योंकि आपके टर्म फर्स्ट के सभी एग्ज़ाम हो गए हैं। तो अभी आप लोगों को ज़रूरत होगी ये जानने की कि आपका कौन सी यूनिट कितने मार्क्स में आ रही है सेकेंड टर्म में। तो शुरू करते हैं दोस्तों। तो आपका थ्योरी रहेगी सेकेंड टर्म में ACCOUNTANCY पेपर के लिए फोर्टी मार्क्स की, जिसके अंदर आपकी पहली यूनिट है accounting for not for profit organisation. ये आपका दस मार्क का रहेगा। इसी के अंदर आपका अकाउंटिंग फॉर पार्टनरशिप फर्म, इसके अंदर दो पार्ट्स हैं जो बारह नंबर के रहेंगे। पहला retirement and death of a partner and second dissolution of partnership firm. तो इस तरह से बारह और दस ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी टू। इसके बाद आपका पार्ट ए में ही है कंपनी अकाउंट्स, जो आएगा आपका एट मार्क्स का अकाउंटिंग फॉर डिबेंचर्स। तो ये आपका हो गया थर्टी मार्क्स, यानी कि आपका पार्ट ए थर्टी मार्क्स का आएगा। पार्ट बी दोस्तों आपका टेन मार्क्स का आएगा, जिसके अंदर होगा एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। इसके आपकी दो यूनिट्स हैं, तो financial statement of a company and second cash flow statement. इस तरह से आपकी थ्योरी हो जाएगी part one thirty and part two ten marks, overall forty marks. इसके अलावा फ्रेंड्स आपका पार्ट टू से रिलेटेड ही एक प्रोजेक्ट होगा जो दस मार्क्स का होगा। इसके अलावा पार्ट ए में आपका जो पहला चैप्टर है accounting for not for profit organisation में जो जो पॉइंट्स आपको कराए जाएंगे उसको आप इस वीडियो में देख सकते हैं। And accounting for partnership firms reconstitution and dissolution, ये आपका सेकेंड है। इसके अंदर आपको क्या पढ़ना है वो इस वीडियो में आपको दिखाई दे रहा है, इसको आप अपने पास नोट करके रख लें।
दोस्तों, हमारा जो syllabus होता है उस syllabus से ही हमको पढ़ाई करनी होती है अगर हमें मैक्सिमम मार्क्स को अचीव करना है, जिससे कि हम अपने किसी टॉपिक को छोड़ ना दें और किसी टॉपिक को एक्स्ट्रा ना पढ़ लें। इसलिए syllabus को, चाहे हम टेंथ में हैं, ट्वेल्थ में हैं या आगे कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दे रहे हैं, हमें syllabus को ध्यान से देखना होता है और उसी के अकॉर्डिंग अपनी पढ़ाई करनी होती है। ये पार्ट बी आपका शुरू हो गया है जो टेन मार्क्स का आपका आने वाला है और इस पार्ट बी से ही आपका टेन मार्क्स का प्रोजेक्ट आपको दिया जाएगा टर्म सेकंड में। इसी के साथ दोस्तों मेरी ये वीडियो यहाँ पर मैं ख़त्म करती हूँ। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि इसी तरह की और वीडियो आपको मिलती रहे। बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। अभी के लिए बाय बाय दोस्तों।